हाई हाई आपने इस सिचन में मैं स्रीमा देशी इंडियन सिचन में आई है वड़ा ब्रेश का ध्यवड़ा बनाने जा रहे हैं इस तरीके से और हमने मिर्ची पॉडर लिये हैं काली मीरी पॉडर लिये हैं और हाउस केजी धय लिये हैं जिसमें हमने शक्कर और नम्माक मिलाए हैं तो अब आप देखिएगा हम इस क्या करते हैं अब हम इस ब्रेट रोल को हमने घी अल्रेडी गरम कर दिये हैं हमने घी गरम कर दिये है और इस ब्रेड को फ्राइ करेंगे ब्राउन जैसा ब्राउन फ्राइ करना चाहिए अच्छे से ब्राउन होना चाहिए ब्रेड आप देखिएगा देखिए ब्रेड अच्छे से ब्राउन करना चाहिए घी में इसमें हम घी डालते हैं तेल नहीं डालना चाहिए घीव डालके ट्राइ करना चाहिए घी का टेस्ट और अच्छा रहता है तेल में यूज़ करना चाहिए अब ये हलका ब्राउन हो गया है हम इसे निकाल देंगे एक प्लेंट में इस तरह और ब्रेड को ब्राउन करना चाहिए अच्छा हलका क्रिस्पी होना चाहिए ब्रेड देखिए कैसा ब्राउन होते जा रहा है ये हमने घी अल्रेडी पहले से गरम को रख दिये थे तो हमने अभी इसे ब्राउन किये है आप देखिएगा आप देखिए ब्राउन इस तरह ब्राउन हो गया है अभी आप एक काम किजिगा इस प्लेट पे धै पिछा दीजिए हमने ये धै फेट के रखा है ये प्लेट पे धै आपको ऐसा बिछाना है इसी तरह और धै में हमने शपकर और नम्मक डाले है और उसको फेट दिये ऐसा बिछाना चाहिए धै आप देखिए अब हमने ये धै बिछा दिये है इसका अभी हम एक एक ब्रेड लेके इस पैसा रख देंगे एक एक ब्रेड इस पे रख देंगे इस तरह अब देखिए ब्रेड का धै वड़ा है आप घर में कोशिस किजिए इसके बाद हम और धै का लिए इस पे डाल देंगे इस तरह देखिए अगा इस तरह हम बिछा देंगे धै का लेयर धै को अच्छा पेटना चाहिए आप खाके देखिए जब बहुत टेस्टी है और अब ये प्लेट हम प्रिज में रख देंगे अब इस पे हम हल्का सा तरह मिर्ची पॉडर स्प्रिंकल कर देना चाहिए हल्का साहिए हल्का साहिए और ये काली मेरी पॉडर पी इस पे दालना चाहिए देखिए इस तरह हम कर रहें अभी आप इस पर हल्का काली मीरी पौडर स्प्रिंकल कीजिए इस तरह अभी ये हमारा धैवड़ा बन चुका है अब इसको हम फ्रीज में रख देंगे आदे घंटे तक और ये ब्रेड सॉफ्ट हो जाएगा अभी आप इस तरह